Hi friends, current in channel पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज दिन है 13 दिसंबर। 13 दिसंबर के 10 current affairs देखने से पहले देखते हैं दिन की हेडलाइन। फिच रेटिंग ने अपना ग्लोबल इकोनॉमिक आउटलुक किया जारी। चालू वित्त वर्ष भारत की जीडीपी का पूर्वानुमान घटाकर किया नौ दशमलव चार फीसदी। ब्रिटेन के अखबार ईस्टर्न आई द्वारा प्रकाशित किया गया विश्व में 50 एशियाई फेमस हस्तियों की सूची। इस सूची में सोनू सूद रहे शीर्ष पर। केंद्र सरकार ने कोविड 19 वैक्सीन की डिलीवरी के लिए नए ऐप की घोषणा की। कोविड 19 वैक्सीन की डिलीवरी के लिए कोविन ऐप को किया लॉन्च। Welcome friends, 13 दिसंबर के current affairs का पहला क्वेश्चन। हाल ही में किस देश के अमीर शेख नवाब अल अहमद अल सबा ने शेख सबा अल खालिद अल सबा को प्रधानमंत्री के रूप में फिर से नियुक्त किया है? ऑप्शन है जॉर्डन, कुवैत, ईरान और सऊदी अरब। और इसका सही आंसर है कुवैत। आइए देखते हैं इस current affairs के प्रमुख की पॉइंट। कुवैत के अमीर ने शेख सबा अल खालिद अल सबा को प्रधानमंत्री के रूप में फिर से नियुक्त किया है। सबा अल खालिद के राजनीतिक करियर की शुरुआत 1978 में विदेश मामलों के मंत्रालय में हुई थी। उन्होंने संयुक्त राष्ट्र में कुवैत के स्थायी मिशन के प्रतिनिधि के तौर पर कई अहम पदों पर काम किया है। आज का हमारा दूसरा क्वेश्चन है, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम 2021 की वार्षिक बैठक किस देश में आयोजित की जाएगी? ऑप्शन है सिंगापुर, भारत, नेपाल और इंडोनेशिया। और इसका सही आंसर है सिंगापुर। अब आइए जानते हैं वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के बारे में अन्य प्रमुख बातें। विश्व आर्थिक मंच यानी वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने अपनी वर्ष 2021 की वार्षिक बैठक को सिंगापुर में आयोजित करने का फैसला लिया है। पहले इसे ल्यूसन बेगनस्टॉक स्विट्जरलैंड में 13 से 16 मई 2021 के दौरान आयोजित करने का निर्धारित किया गया था। यह बैठक आमतौर पर स्विट्जरलैंड के दावोस में आयोजित की जाती है, लेकिन मौजूदा कोविड के चलते बैठक को पहली बार अक्टूबर 2020 ल्यूसन बर्गनस्टॉक स्विट्जरलैंड में स्थानांतरित किया गया था। उपरोक्त समाचारों में आने वाली परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण तथ्य भी एक बार देख लेते हैं, जिसमें विश्व आर्थिक मंच का मुख्यालय कोलोन स्विट्जरलैंड में स्थित है। विश्व आर्थिक मंच के संस्थापक क्लाउस श्वाब है। विश्व आर्थिक मंच की स्थापना जनवरी 1971 में हुई थी। कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिहाज से इन सभी बातों को ध्यान रखना जरूरी है। एक बार वीडियो को पॉज करके इसे फिर से एक बार पढ़ ले। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, विश्व मानवाधिकार दिवस कब मनाया गया? ऑप्शन है 8 दिसंबर, 9 दिसंबर, 10 दिसंबर या 11 दिसंबर। और इसका सही आंसर है 10 दिसंबर को विश्व मानवाधिकार दिवस मनाया गया। ह्यूमन राइट्स डे हर साल 10 दिसंबर को दुनिया भर के देशों में मनाया जाता है। इस दिन की शुरुआत 10 दिसंबर 1948 में हुई थी, जब संयुक्त राष्ट्र द्वारा मानव अधिकारों की सार्वभौमिक घोषणा की गई। इस साल मानवाधिकार दिवस की theme recover better stand up for human rights रखी गई थी। मानवाधिकारों की सार्वभौमिक घोषणा 500 से अधिक भाषाओं में उपलब्ध है। साथ ही यह दुनिया में सबसे अधिक अनुवादित दस्तावेज भी है। क्वेश्चन नंबर 4, मालदीव की जगह अब कौन सा देश 2023 में होने वाले इंडियन ओशियन आइलैंड गेम्स की मेजबानी करेगा? और इसके ऑप्शन है मार्शल आइलैंड, मडागास्कर, मॉरिशस या श्रीलंका। और इसका सही आंसर है मडागास्कर। आइए जानते हैं इस current affairs की की पॉइंट्स। पहले यह गेम मालदीव में आयोजित होने वाले थे, लेकिन यह निर्णय मालदीव में कोरोना वायरस संकट के दौरान कार्यक्रम के आयोजन में सामने आ रही चुनौतियों के परिणाम स्वरूप किया गया है। मालदीव ने 2023 के खेलों को 2025 तक स्थगित करने के लिए अनुरोध किया था, लेकिन स्थगित करने की बजाय इसे ट्रांसफर करना उचित समझते हुए इसे मडागास्कर में ट्रांसफर किया गया। मडागास्कर की राजधानी एंटानानारिवो, मडागास्कर के राष्ट्रपति है एंड्री रोजोलिना, मडागास्कर की मुद्रा मालागासी एरिरी है। बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर। केंद्र सरकार ने कोविड 19 वैक्सीन की डिलीवरी के लिए किस ऐप की घोषणा की? ऑप्शन है CoWIN, Covid health, Covid vaccine या हेल्थी इंडिया। और इसका सही आंसर है कोविन ऐप। आइए जानते हैं कोविन ऐप के बारे में की पॉइंट्स। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने कोविड 19 वैक्सीन के वितरण के लिए कोविन मोबाइल ऐप की घोषणा की। यह पंजीकरण से लेकर रिपोर्ट तक पूरा टीकाकरण प्रक्रिया को देखेगा। इस एप्लीकेशन में विभिन्न मॉड्यूल दिए गए हैं, जैसे कि पंजीकरण, एडमिनिस्ट्रेटर, टीकाकरण, रिपोर्ट और एक्नोलेजमेंट का मॉड्यूल भी इसमें शामिल है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, हाल ही में किस देश ने वर्ष 2024 में चंद्रमा पर एक मानव रहित यान को उतारने के उद्देश्य से बेरसेट टू परियोजना शुरू की? ऑप्शन है Israel, B Finland, C Britain या डी चाइना। और इसका सही आंसर है ए इजराइल। इजराइल ने इससे पहले बेरसेट प्रोब भी लॉन्च किया था और इस बार इजराइल ने बेरसेट टू परियोजना को लॉन्च किया है। आइए जानते हैं बेरसेट टू परियोजना के की पॉइंट्स। इससे पहले बेरसेट प्रोब इजराइल के एक गैर लाभकारी संगठन स्पेसिल का चंद्रमा के लिए एक निजी मिशन था। इजराइल का बेरसेट प्रोब चंद्रमा पर लैंडिंग करते समय दुर्घटनाग्रस्त हो गया था। हिब्रू में बेरशीट का अर्थ होता है उत्पत्ति। बेरशीट टू की अन्य बातों को जानते हैं। इसका उद्देश्य क्या होगा? इसका उद्देश्य संचालन और स्कूल के छात्रों के लिए छात्रों के लिए डेटा एकत्र करना। इसकी संरचना को देखते हुए इसमें दो लैंडिंग क्राफ्ट है और एक ऑर्बिटर है और इसकी लागत लगभग 100 मिलियन डॉलर होगी। लेकिन इसका लाभ देखते हैं, इसे संयुक्त राज्य अमेरिका, पूर्व सोवियत संघ और चीन के बाद अगर इस लैंडिंग में सफल रहता है तो इसराइल यह कारनामा करने वाला चौथा राष्ट्र बन जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने वाईफाई एक्सेस नेटवर्क से जुड़ी किस योजना को मंजूरी दी? ऑप्शन है लाईफाई, वाईफाई दोस्त, साइबर नेटवर्क या पीएम वाणी। और इसका सही आंसर है पीएम वाणी। आइए इस योजना से जुड़ी अन्य प्रमुख बातें जानते हैं। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने पीएम वाणी यानी वाईफाई एक्सेस नेटवर्क इंटरफेस योजना को मंजूरी दे दी है। पब्लिक वाईफाई नेटवर्क किसी भी लाइसेंस शुल्क के बिना पूरे देश में सार्वजनिक डेटा कार्यालयों के माध्यम से सार्वजनिक वाईफाई सेवा का उपयोग करने की अनुमति देगा। ऐप प्रदाता के लिए दूरसंचार विभाग से ऑनलाइन पंजीकरण करवाना अनिवार्य रखा गया है।
क्वेश्चन नंबर एट, किस राज्य की सरकार ने पांच स्थानों के लिए इको रिट्रीट कार्यक्रम शुरू किया? ऑप्शन है झारखंड, उड़ीसा, राजस्थान या महाराष्ट्र। और इसका सही आंसर है ओडिशा। आइए इस इको रिट्रीट कार्यक्रम की प्रमुख बातें जानते हैं। ओडिशा ने राज्य में पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए इको रिट्रीट कार्यक्रम शुरू किया है। इसे ओडिशा के मुख्यमंत्री द्वारा लॉन्च किया गया है। इस योजना के तहत पर्यटकों को पांच स्थानों पर आवास के लिए लग्जरी कॉटेज भी प्रदान किए जाएंगे। ओडिशा भारत के पूर्व में स्थित एक राज्य है जिसकी राजधानी भुवनेश्वर है। ओडिशा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक और राज्यपाल गणेशी लाल है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। किस भारतीय बैंक ने ग्राहकों के लिए एक नया मोबाइल बैंकिंग एप्लीकेशन लॉन्च किया है जिसका नाम आई मोबाइल पे है? ऑप्शन है S B I, H D F C, I C I C I, bank of Baroda. और इसका सही आंसर है आई सी आई सी आई। आई सी आई सी आई ने हाल ही में बैंकिंग एप्लीकेशन लॉन्च किया है जिसका नाम आई मोबाइल पे रखा गया है। इस ऐप के माध्यम से ग्राहक किसी भी यूपीआई आईडी या व्यापारी को भुगतान कर सकेंगे। बिल का भुगतान एवं ऑनलाइन रिचार्ज भी इस ऐप के द्वारा किया जा सकेगा। यह ऐप उपयोगकर्ताओं को ऋण, क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड या यात्रा कार्ड जैसी बैंकिंग सेवाओं को उपयोग करने में सक्षम बनाती है। क्वेश्चन नंबर दस, इंटरनेशनल गोल्फ फेडरेशन के नए अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया? ऑप्शन है Tiger Woods, Peter Dawson, Peter Clark या डी एनिका सोरेनस्टेन। और इसका सही आंसर है Annika Sorenstam. International golf federation के की पॉइंट्स जानते हैं। इंटरनेशनल गोल्फ फेडरेशन की स्थापना 1958 में की गई थी। इंटरनेशनल गोल्फ फेडरेशन का मुख्यालय लोजेन स्विट्जरलैंड में स्थित है। गोल्फ 112 साल बाद 2016 में फिर से ओलंपिक खेल में शामिल किया गया। अब बारी है हमारे क्वेश्चन ऑफ द डे की, लेकिन इससे पहले दिसंबर 12 का क्वेश्चन ऑफ द डे का आंसर देख लेते हैं। दिसंबर 12 का सवाल था, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति ने पेरिस में साल 2024 में होने वाले खेलों में किस खेल को आधिकारिक तौर पर ओलंपिक खेलों का दर्जा दिया है? और इसका आंसर होगा ब्रेक डांस। ब्रेक डांस को इसमें आधिकारिक खेलों का दर्जा दे दिया है। अब हमारा आज का यानी 13 दिसंबर का क्वेश्चन ऑफ द डे देखते हैं। वर्ष 2020 में भारत में गूगल सर्च के टॉप ट्रेंडिंग क्वेरी में कौन सा टॉपिक प्रथम स्थान पर रहा? ऑप्शन है बिहार इलेक्शन, आईपीएल, नरेंद्र मोदी या कोविड नाइन्टीन। और इसका आंसर आपको हमें कमेंट बॉक्स में देना है। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।